हो गया? Okay, so good morning everyone, कैसे हैं आप सब लोग? अगर आवाज़ पहुंच रही है तो एक थम्स अप कर दीजिए। हाँ जी, good morning, good morning. Okay, so आवाज़ पहुंच रही है, अच्छे से पहुंच रही है। चलिए जी, तो सेशन को हम स्टार्ट करेंगे, लेकिन सेशन को स्टार्ट करने से पहले अगेन सुबह के जो चार बजे वाले Current Affairs थे वो आज मैंने थोड़े से लेट डाले थे। वो रीज़न जो था कि कुछ कुछ लाइट इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लम हो चुकी थी, ठीक है, चलो कोई मैटर नहीं करता, बट Current Affair मैंने डाल दिए थे। और आज हमारी नौ बजे जो क्लास है वो जीए की क्लास है। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, शाम की जो साढ़े पाँच बजे वाली क्लास होगी आज वाली, ठीक है, वो आज नहीं होगी। वो रीज़न आपको पता है क्यों, क्योंकि कल है संडे और इस क्लास को प्रिपेयर करने में मुझे लगने हैं कम से कम चार घंटे पाँच घंटे सिर्फ क्वेश्चन को सिलेक्ट करने में, फिर उसको प्रिपेयर करने में आगे टाइम काफ़ी लगता है। और ये कल क्लास होगी हमारी नौ बजे नाइन ए एम, जिसमें हम डिस्कस करने वाले हैं हंड्रेड क्वेश्चन अगेन, सौ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो क्लास में आना मत भूलना और अपने दोस्तों वगैरह को भी बता देना कि हाँ ये नौ बजे वाली क्लास है, आज साढ़े पाँच बजे वाली क्लास नहीं होगी, आज नहीं होगी, सिर्फ आज नहीं होगी, ठीक है। क्योंकि जिस दिन मैं हंड्रेड क्वेश्चन लेता हूँ ना, तो उस दिन मैं इसीलिए क्लास छोड़ देता हूँ शाम वाली। रीज़न बीइंग क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आप ये भी पढ़ो वो भी पढ़ो, इतना दिमाग आपका ख़राब हो जाए, टाइम वेस्ट हो जाए। तो इसी कारण जो है कल हम हंड्रेड क्वेश्चन वाली क्लास लेंगे, तो शाम को क्लास, आज की शाम की क्लास नहीं होगी, ठीक है, ये ध्यान रखना। और नेक्स्ट आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूँ आ, मेरे कुछ पेड कोर्सेज़ के बारे में, और प्लस आपको ये इन्फॉर्मेशन कहाँ से मिलती है। पहले तो टेलीग्राम चैनल के ऊपर बता देता हूँ कि सारी इन्फॉर्मेशन कहाँ पे शेयर की जाती है, हमारे इस टेलीग्राम चैनल के ऊपर। तो एक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, dr vipan goyal. सो कल मैंने वैसे पीडीएफ शेयर कर दी थी, मैंने Current Affairs की पीडीएफ शेयर करी थी, और आज मैं जीएस की शेयर कर दूंगा अगर कोई गड़बड़ होगी, ठीक है। सो ठीक है जी, ओके। और प्लस आप मेरे से पर्सनली कनेक्ट कर सकते हैं यहाँ पे इंस्टाग्राम के थ्रू। तो इंस्टाग्राम पे मैं काफ़ी एक्टिव रहता हूँ, dr vipan goyal के नाम से आपने मुझे फॉलो कर लेना है इंस्टाग्राम पे ऊपर, ठीक है। और प्लस दो पेड कोर्सेज आते हैं हमारे। द पहला one is the ten thousand MCQ course. इसके अंदर हम दस हज़ार एमसीक्यू डिस्कस कर रहे हैं, चैप्टर वाइज एमसीक्यू डिस्कस कर रहे हैं। और इसके अंदर जो है अभी हिस्ट्री कंप्लीट हो जाएगा। हिस्ट्री मैंने काफ़ी वीडियोस बना दी हैं, एक मतलब दो तीन वीडियोस रह गई होंगी, तो वो अपलोड भी हो रही हैं, धीरे धीरे अपलोड हो रही हैं, लेकिन बना मैंने दी हैं, ठीक है। और इस कोर्स के अंदर जो है आपको कोड यूज़ करना है एक गौरव टेन, ये सिर्फ दो दिन के लिए यूज़ कर सकते हो और आपको दस परसेंट डिस्काउंट मिलेगा इस कोर्स के अंदर, खास करके टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स के अंदर। और दूसरा मेरा कोर्स है GS course, ये थियोरी कोर्स है, बहुत ही comprehensive तरीके से इसको कवर किया मैंने, और इसके अंदर आप यूज़ कर सकते हो वी आई पी फाइव हंड्रेड। अगेन ये दो दिन के लिए वैलिड है भाई, मैं आपको बता दूं कि अगर आपने कोर्सेज परचेज करने हैं तो फटाफट आप अपने कर लो, ये दस परसेंट डिस्काउंट मिल रहा है तो आप ले लो अगर आपने खरीदना ही है, ठीक है। और आपको परचेज कैसे करना है वो बता देता हूँ। तो आपको करना क्या है, StudyIQ की ऐप डाउनलोड करनी है। StudyIQ ऐप आप डाउनलोड कर लो, प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लो, या फिर इसका लिंक नीचे आपको मिल जाएगा कमेंट सेक्शन के अंदर। तो आपको स्क्रीन के ऊपर ऐसे दिखेगा होम पेज। तो होम पेज के साथ क्या लिखा हुआ है, best selling course. Best selling के साथ क्या लिखा हुआ है, व्यू ऑल। उस व्यू ऑल के ऊपर क्लिक कर देना, तो आपको जो GS course है वो आपको दिख जाएगा तीसरे चौथे नंबर के ऊपर, जो आपका जिसमें आप V I P five hundred coupon code लगाओगे। एक है आपका टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स, ये दोनों मेरे द्वारा बनाए गए हैं, विपिन सर लिखा होगा साथ में। और टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स में ये वाला कोड लगा लो, आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। तो जाओ जाके अपने कोर्सेज परचेज करो जिसने परचेज करना है, और अपनी प्रेपरेशन को आगे बढ़ाओ, ठीक है। ठीक है जी, नहीं करना परचेज किसी के, मतलब किसी से मैंने जेब से निकाले निकाले तो है नहीं, ठीक है। मैंने ये तो कहा नहीं कि भाई मुझे पैसे चाहिए, भाई तुमने इंडो में नहीं नहीं पढ़ना ना पढ़ना, किसी ने बेसिक से स्टार्ट करना है वो करेगा। फालतू की बातें मत किया करो यहाँ पे आके, नहीं करना वो नहीं करना ये नहीं करना वो नहीं करना, क्या नहीं करना मत करो। तुम्हें कौन सा किसी ने कुछ कहा है? कोई पढ़ता है उसको पढ़ने दिया करो, किसी को रोका मत करो, टोका मत करो। काफ़ी स्टूडेंट ऐसे होते हैं ना तो वो यूट्यूब पे सीरियस हैं, ना वो अपने पेड कोर्स से सीरियस है, वो ज़िंदगी में सीरियस नहीं है। और ज़िंदगी में सीरियस ना होने वाले बंदे ना बस यही कर सकते हैं, ये नहीं करना चाहिए, वो नहीं करना चाहिए, ऐसे नहीं करना चाहिए, वैसे नहीं करना चाहिए। होना जाना कुछ नहीं है उनका, बस उनका काम यही है, क्रिटिसाइज़ करते रहो, क्रिटिसाइज़ करते रहो, और खुद ही क्रिटिसाइज बन जाते हैं अपने आप की ज़िंदगी में। अच्छा सरप्राइज़ बताऊं? <laughs> चलो मैं बता देता हूं जो सरप्राइज़ है। एक्चुअली मैंने दिखाना था लेकिन उसके ऊपर थोड़ा सा टाइम लग रहा है। हाँ है हमारे पास भाई, आपको सबको बता दूं अब हमारी क्लासेस चलेंगी। चलो सरप्राइज़ बता देता हूं मैं मैं अपनी एक पोस्ट करूंगा पिक्चर आज। डिजिटल बोर्ड आ चुका है हमारा, ठीक है, डिजिटल बोर्ड आ चुका है, लग भी चुका है, ठीक है। जैसे मैं पढ़ा रहा हूँ ना तो सामने वाली बोर्ड, सामने वाली स्क्रीन के ऊपर वहाँ पे लगा हुआ है डिजिटल बोर्ड, लग भी चुका है, ठीक है। बट हाँ ये है थोड़ा सा उसके फंक्शनिंग वगैरह प्रॉपर तरीके से चलता कैसे है, और जो मैं चीज़ें आपसे आ, मतलब क्लासेस में करना चाहता हूँ, ठीक है, मैप्स एंड ऑल, बहुत सारी चीज़ें जो मेरे दिमाग में चल रही हैं, और किस तरीके से आपको बहुत इंटरेक्टिव वे में उसको पढ़ाया जाए, ठीक है, वो चीज़ मैंने करनी है।
<laughs> लो जी बता तो दिया, डिजिटल बोर्ड आ गया हमारा, ये है सरप्राइज। हाँ डिजिटल बोर्ड आ चुका है, डिजिटल बोर्ड आ चुका है। और प्लस अब हम बहुत ही अच्छे लेवल पे, हमारी क्लासेस तो अच्छे लेवल पे चलती थी, लेकिन एक मैंने कुछ आपको नई नई चीज़ें अपने क्वेश्चंस के अंदर डालनी हैं जो मैं पेड कोर्सेज वालों के साथ कर लेता हूँ, क्योंकि मैं उसको स्क्रीन पे बनाता हूँ, उसके साथ मैं उनको तो दिखा देता हूँ, लेकिन जो यहाँ पे यूट्यूब पे चलती है ना, वो यहाँ पे मैं मैप वगैरह ऐसे ऐसे कर नहीं सकता आपके साथ, ठीक है। तो इसमें आपको बहुत मज़ा आएगा, ठीक है। शाम वाली क्लासेस मैंने हमेशा आपको बताया, उस दिन शाम वाली क्लास नहीं होती जिस दिन हमारी सुबह में हंड्रेड वाली क्लास होती है। तो आज भी शाम को क्लास नहीं होगी, क्योंकि आज हमारी चलेगी हंड्रेड, मतलब कल जो चलेगी मॉर्निंग में हंड्रेड एमसीक्यू वाली क्लास है। आपको लगता ही है भाई, काफ़ी लोगों को ये लगता है सिर्फ क्वेश्चन देखा, आंसर टिक किया और हो गया काम, ठीक है। भाई मेरी क्लास में वो बच्चे ना आया करें जो सिर्फ कहते हैं सर क्वेश्चन लगाओ और हमें आंसर टिक करना है और हमने जाना है आगे। मेरे को चाहिए नहीं, तुम तुम नहीं चाहिए भाई, क्योंकि मैं हमेशा आपको एक चीज़ बताता हूँ, my one student is equal to one lakh other one lakh student. ये मैं लिख के दे सकता हूँ आपको। जितने बच्चे मेरे सीरियस बच्चे हैं ना, जो यहाँ पे भी बैठे हैं या मेरे पेड कोर्स वाले हैं, ठीक है, एक बच्चा एक लाख के बराबर है, हंड्रेड परसेंट कह रहा हूँ मैं, हंड्रेड परसेंट लिख के वर्ड यूज़ कर रहा हूँ। जो मेरी ये भी क्लास पढ़ रहा है या मेरे पेड कोर्स वाले हैं, एक बच्चा एक लाख के पीछे है। मेरे को व्यूज़ व्यूज़ का मतलब नहीं है, और ना ही मैंने कभी कहा है लाइक करो, शेयर करो, ठोको, ये करो, वो करो, मैं आगे तब बढ़ूंगा, ऐसा नहीं मैं करता। हाँ, मैं अपने कोर्सेज़ के बारे में ज़रूर बताता हूँ, सब चीज़ें के बारे में बताता हूँ, लेकिन मैं सब चीज़ें प्रैक्टिकली वे में चल, चल के फिर जाती हैं, चाहे वो पेड कोर्स वाला हो चाहे फ्री वाला हो, बच्चा दोनों ही पढ़ रहा है मेरे से, और दोनों में मैं कोई ऐसी कमी नहीं छोड़ता कि हाँ कि उसको मैं कम पढ़ा रहा हूँ, उसको मैं ज़्यादा पढ़ा रहा हूँ। पेड कोर्स में सिर्फ ये अंतर होता है कि उसमें चीज़ें चैनलाइज की होती हैं, पहला चैप्टर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, और बच्चे का जो आईक्यू लेवल है उसके अकॉर्डिंग, और प्लस उसका लेवल ज़ीरो से अप उठाने के लिए। और हाँ ये है उसके प्रॉपर तरीके से ऑर्गेनाइज चीज़ें होती हैं उसमें। यूट्यूब पे हम इतना काम नहीं कर सकते क्योंकि हमारी दो तीन क्लासेस होती हैं और दिन भर इतने टीचर्स की क्लासेस होती हैं, तो वो चीज़ें हम नहीं कर सकते। लेकिन पेड कोर्स में हमारे ऊपर कोई बंदिश नहीं होती क्योंकि वो हमारा प्लेटफॉर्म है, वहाँ पे हम जितना मर्जी कुछ डाल सकते हैं, मैं जितना मर्जी बच्चों को दे सकता हूँ। ये चीज़ होती है डिफरेंस, ठीक है। चलो जी, ठीक है, ओके। और ये ना जो ये डिस्ट्रक्टिव एलिमेंट है ना बच्चे, प्लीज़ ब्लॉक, इनको ब्लॉक करो। मेरे को वो बच्चे चाहिए नहीं इस क्लास में जो बकवासबाजी करते हैं और दूसरे का ध्यान भटकाते हैं, ठीक है। ब्लॉक करना उनको जो बकवास करेंगे, मेरे को नहीं चाहिए भाई, मेरी क्लास में मत आया करो। मेरे क्लास में बच्चा आए सीरियस आए, जब पढ़ना जो चाहता है, ठीक है, नहीं तो जाओ दूसरे चैनल बहुत हैं जहाँ पे हा ही हा चलता है। लगाओ सर पहला क्वेश्चन लगाओ।
तो पहला क्वेश्चन देखो जी क्या कहता है, फटाफट आंसर दीजिए। The vice president of India is elected by, the vice president of India is elected by, बताइए जी। Vice president of India is elected by, हमारे उपराष्ट्रपति जो होते हैं वो इनका चुनाव कौन करता है, मतलब किस तरीके से चुनाव होता है। हमें पता है पहली बात तो जो वाइस प्रेसिडेंट हैं, हम इनका जो चुनाव करते हैं वो वाइस प्रेसिडेंट के तरीके से करते हैं, लेकिन इनका कोई रोल नहीं है, फंक्शन नहीं इनके साथ कोई एसोसिएट करता, तभी हम इनको क्या कह देते हैं कि he is the ex officio chairman of Rajya Sabha. इनको चेयरमैन ऑफ राज्यसभा की सीट से इनको मतलब इनको कर दिया जाता है ex officio, ex officio chairman of Rajya Sabha appoint कर दिया जाता है। समझ आ गया। बट ये ऐसा नहीं है कि ये चेयरमैन, ये राज्यसभा का मेंबर है, ये जो है वाइस प्रेसिडेंट जो है ये आपका आ, मतलब इनको चुना कहाँ से जाता है वो अलग प्रोसीजर है, लेकिन इनको अपॉइंट कर देते हैं चेयरमैन ऑफ ए राज्यसभा, क्योंकि फंक्शन कोई एसोसिएट नहीं करता इनके साथ, तो इसीलिए इनको चेयरमैन ऑफ राज्यसभा अपॉइंट कर दिया जाता है। लेकिन बात यहाँ पे ये भी है कि अगर वाइस प्रेसिडेंट की पोस्ट बनाई है तो क्यों बनाई है हमने ये पोस्ट, तो इसीलिए बनाई है कि अगर बाई चांस प्रेसिडेंट एब्सेंट हो जाए ना तो वाइस प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट की तरह से काम कर सकता है। समझ आ गया, क्लियर हो गया। अब बात यहाँ पे यह है कि इनका चुनाव कैसे होगा, इनका चुनाव कैसे होगा, ध्यान से समझना है। इसमें all the members of all the members of Lok Sabha and Rajya Sabha, सारे मेंबर लोकसभा और राज्यसभा के जो हैं इसके अंदर वोट करेंगे। अब ध्यान रखना इसमें एग्जामिनर आपके साथ क्या खेल सकता है, वर्ड्स पे क्या से खेल सकता है। यहां पे ऑल की जगह के ऊपर ये दो वर्ड डाल सकता है, इलेक्टेड प्लस नॉमिनेटेड, मतलब मनोनीत और चुने हुए लोग दोनों कर सकते हैं। लोकसभा राज्यसभा की जगह के ऊपर वो डाल सकता है पार्लियामेंट, क्योंकि लोकसभा और राज्यसभा के दो ही तो सदन है, दैट इज पार्लियामेंट, यानी कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। क्लियर, ये ध्यान रखना। तो इसमें ये वर्ड्स के ऊपर दिमाग वो खराब करेगा आप लोगों का, ठीक है। तो इसका जो आंसर बनेगा द मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बनेगा, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। इसमें देखो ये क्वेश्चन भी जो इसने दे रखा है ना, बड़ा वेग सा दे रखा है, इसमें इतना मतलब मजेदार क्वेश्चन है तो है, लेकिन उसने ऑप्शन ही अलग से दे रखे हैं। इसका जो हम टिक करेंगे ना वो टिक करेंगे हम ए ऑप्शन टिक करेंगे, लेकिन ध्यान रखना वहां पे सिर्फ उन्होंने मेंबर ऑफ पार्लियामेंट लिख दिया, ऑल है कौन है क्या नहीं है वो वर्ड नहीं लिखा। All the members of parliament, clear हो गया। पार्लियामेंट की जगह के ऊपर लोकसभा राज्यसभा आ सकता है और ऑल की जगह के ऊपर इलेक्टेड प्लस नॉमिनेटेड आ सकता है। अब दूसरी चीज एक ध्यान रखनी है, भाई चुन तो दिया इनको, अगर हमने इनको हटाना हो, अगर हमने हटाना हो तो प्रोसीजर हमेशा राज्यसभा से स्टार्ट होता है, राज्यसभा से स्टार्ट होता है अगर हमने इनको हटाना हो। क्लियर हो गया जी। तो आंसर इसमें क्या बन गया आपका, ए ऑप्शन बन गया, ए ऑप्शन बन गया। अब इसमें एक और क्वेश्चन डाल सकता है कि हाँ इसमें स्टेट पार्टिसिपेट करती हैं जब विधानसभा पार्टिसिपेट करती है, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली काउंसिल परिषद ये वोट करते हैं, नहीं करते, दे कांट जो है इसमें पार्टिसिपेट, यानी कि स्टेट बिल्कुल पार्टिसिपेट नहीं करती। तो आंसर इसमें क्या बन गया, ए ऑप्शन बन गया, <clears throat> ए ऑप्शन बन गया जी बिल्कुल। चलिए जी अगला लगाइए।
ये ना थोड़ा सा दूर करो मेरे से। क्वेश्चन देखो, हाँ ये क्वेश्चन ध्यान से समझने वाला है। ये क्वेश्चन जो है, ये क्वेश्चन जो है ना, ये ये वाला क्वेश्चन भी आपको कंफ्यूज करेगा। कैसे कंफ्यूज करेगा देखो, ध्यान से समझो क्या बोल रहा है वो। क्वेश्चन बोल रहा है, राज्यसभा की बात कर रहा है वो, ठीक है, ध्यान से समझना है क्वेश्चन। चलो मैं आप एक सेकंड में आपका वेट करूंगा कि आप इसका आंसर क्या डालोगे। <coughs> इसका आंसर आप क्या डालोगे देखता हूं मैं। ये दूसरे क्वेश्चन का आंसर दो, फिर मैं इसको बताता हूं कि आप कैसे करोगे इसको। मैक्सिमम बच्चे इसमें गलत कर रहे हैं, मैक्सिमम बच्चे इसमें गलत कर रहे हैं। वो कैसे गलत कर रहे हैं वो मैं आपको बताता हूं। देखिए जी, दूसरा क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है। पहले तो क्वेश्चन देखो ध्यान से। प्राइम मिनिस्टर है वो, एक कह रहा है कि प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट कर दिया, लेकिन वो मेंबर है और ही और she is a Rajya Sabha member. तो क्वेश्चन यहाँ पे ये है कि उसकी एज कितनी चाहिए। पहली बात तो ध्यान रखिए कि जो प्राइम मिनिस्टर होता है <clears throat> वो किसी भी सदन से हो सकता है, वो लोकसभा से भी हो सकता है, वो राज्यसभा से भी हो सकता है। क्लियर हो गया? अगर वो लोकसभा से हो गया तो अगर वो लोकसभा से प्राइम मिनिस्टर चुना जा रहा है तो उसकी मिनिमम एज कितनी चाहिए? 25 साल चाहिए, क्योंकि लोकसभा का मेंबर बनने के लिए कितनी एज चाहिए आपको? 25 चाहिए। अगर वो राज्यसभा से प्राइम मिनिस्टर बन रहा है तो इसका मतलब उसकी मिनिमम एज कितनी चाहिए? 30 साल चाहिए, क्योंकि राज्यसभा का मेंबर बनने के लिए कितनी चाहिए? 30 एज चाहिए। लेकिन सिर्फ हमारे तीन पोस्ट हैं जहां पे आपको 35 साल एज चाहिए होती है, वो है प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट और गवर्नर। समझ आ गया? तो क्वेश्चन उसने ये बोला है, ध्यान से समझो, वो बोल रहा है कि राज्यसभा का मेंबर है वो, तो उसको प्राइम मिनिस्टर हम अपॉइंट कर रहे हैं, तो इसका मतलब क्या बनेगा आपका, वो 30 साल एज बनेगी इसकी। तो आंसर इसमें क्या बनेगा दूसरे क्वेश्चन का? सी। एनी कंफ्यूजन इस क्वेश्चन में कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, इसका सी आंसर बनेगा। समझ आ गया? इसका सी आंसर बनेगा, यस, सी ऑप्शन बनेगा। कंफ्यूजन क्रिएट नहीं करनी, मैंने आपको बताया है कि कंफ्यूजन करने के लिए पेपर में ऐसे क्वेश्चन होते हैं, लेकिन आपको कंफ्यूज नहीं होना। सी ऑप्शन बनेगा, बिल्कुल जी, बहुत बढ़िया। चलिए सर अगला लगाइए, तीसरा क्वेश्चन लगाइए। <coughs> The sun heats the earth through, sun जो है वो हीट कैसे करता है अर्थ को? सन जो है हीट करता है, वो कैसे हीट करता है अर्थ को? तीन तरीके के प्रोसेस होते हैं, मैंने आपको वैसे बता भी रखा था ये। एक होता है कंडक्शन, एक होता है कन्वेक्शन, एक होता है रेडिएशन। ठीक है, कंडक्शन, कन्वेक्शन, रेडिएशन, ये तीन चीजें होती हैं। क्लियर? अब इसमें होता क्या है वो मैं आपको बता देता हूं। जैसे कंडक्शन होता है, कंडक्शन होता है जब भी दो चीजें ऐसे जुड़ती हैं आपस में, ये दो चीजें आपस में जुड़ी हुई हैं, ये आपका मतलब ठोस वाली चीजें हैं, ये सॉलिड वाली चीजें हैं। समझ आ गया? जब ये सॉलिड वाली चीजें हैं तो आपस में जब हीट ट्रांसफर होगी वो ऐसे विदाउट मूवमेंट हीट ट्रांसफर होगी, तो दैट इज कॉल्ड आपका कंडक्शन। लेकिन कन्वेक्शन का प्रोसीजर क्या होता है कि ये लिक्विड है, ये पानी है, जिसमें पानी ऐसे जा रहा है, ऐसे जा रहा है, ऐसे जा रहा है, इस तरीके से आता जा रहा है, ऐसे जा रहा है, तो दैट इज कॉल्ड कन्वेक्शन। समझ आ गया? तीसरा होता है आपका रेडिएशन। रेडिएशन क्या होता है कि जो सन ने हीट दे दी और उसके बाद जो है आपका हीट ट्रांसफर हो रही है, दैट इज कॉल्ड आपका जो है आपका रेडिएशन। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर बनेगा वो बनेगा रेडिएशन। ध्यान से समझना, इस क्वेश्चन का जो आंसर बनेगा वो बनेगा रेडिएशन। रेडिएशन की आपसे पूछा जाता है कि सन की जो लाइट की स्पीड होती है वो कितनी होती है। स्पीड ऑफ लाइट कितनी है आपको सबको पता है, three into ten raise to power eight metre per second. इसको किलोमीटर में भी वो डाल सकता है, three into ten raise to power five kilometre per second. Clear हो गया? ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अब एक चीज देखिए, दो चीजें हैं यहाँ पे, क्वेश्चन ध्यान से समझो वो क्या कह रहा है। सन हीट्स द अर्थ, ये हो गया जी, सन जो है हीट कर रहा है अर्थ को, रेडिएशन से कर रहा है। लेकिन अगर उसने पूछ लिया अर्थ एटमॉस्फेयर में, अर्थ एटमॉस्फेयर में जो हीट होती है वो कैसे आती है, तो वो आती है कन्वेक्शन से। ध्यान से समझो इस क्वेश्चन को, क्वेश्चन को ध्यान से समझो। Sun heats the earth by radiation, लेकिन अगर आपसे पूछा, अगर आपसे पूछा कि पूरा अर्थ एटमॉस्फेयर आपका गर्म हो रहा है तो वो कन्वेक्शन से बनेगा, क्योंकि हमारे अर्थ के ऊपर 71% क्या है, वाटर है, 71% वाटर है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ हमारा 29% लैंड है। ठीक है, 29% में भी 1/3 जो है आपका डेजर्ट है। तो इसका मतलब सभी जगह के ऊपर गर्मी मतलब आने वाली है। तो वो मेथड कौन सा होता है आपका, कन्वेक्शन मेथड। अर्थ एटमॉस्फेयर गर्म होना दैट इज कन्वेक्शन, लेकिन अर्थ के ऊपर हीट आना दैट इज रेडिएशन. क्लियर हो गया आप लोगों को? अब बात यह है, सन की जो हीट होती है वो 498 सेकंड में पहुंचती है with the speed of light, मैंने आपको बता दिया। ये 8 मिनट 18 सेकंड का टाइम होता है। इसको अगर आप डिवाइड करोगे ना तो ये बन जाएगा, दोनों में से पेपर में कोई भी आ सकता है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, ठीक है, ये मैसेज देखा करो यार क्या बोल रहे हैं, ठीक है। ये मैंने कहा ना कि इनको स्ट्रिक्टली ब्लॉक, ब्लॉक मतलब ब्लॉक, ठीक है। मेरी क्लास में ऐसे बच्चे नहीं चाहिए जो दूसरों को डिस्टर्ब करते हो पढ़ पढ़ने में। हाँ जी, अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है। The word Veda means, Veda word का मतलब क्या होता है? द वर्ड वेद मींस क्या है, वेद का मतलब क्या है, ठीक है। देखिए वेद का मतलब ये होता है, देखिए पहले चलो वेद का मतलब पहले तो नॉलेज है, नॉलेज, ठीक है। वेद वर्ड का मतलब क्या होता है, नॉलेज होता है, समझ आ गया। और सबसे ओल्डेस्ट वेद कौन सा है हमारा वर्ल्ड के अंदर? सबसे ओल्ड वेद है ऋग्वेद।
सबसे ओल्ड वेद है Rigveda. This is very very important, clear. पूरे नॉलेज का भंडार है यहाँ पे हमारा, पूरा नॉलेज का भंडार है, चाहे ऋग्वेद हो, चाहे सामवेद हो, यजुर्वेद हो, अथर्ववेद हो, पूरे नॉलेज के भंडार हैं हमारे ये। क्लियर हो गया आप लोगों को? तो आंसर इसमें क्या बनेगा फोर्थ क्वेश्चन का? ए ऑप्शन बन गया करेक्ट आंसर। लेकिन आपको यहाँ पे एक चीज़ याद रखनी है कि दो तीन चीज़ आती हैं जो वेद के ऊपर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक पूछा जाता है आपको कि go back to Vedas, go back to Vedas जो है ये वर्ड किसने यूज किया था? <clears throat> गो बैक टू वेदास जो है किसने वर्ड यूज किया था? ये वर्ड यूज किया था दयानंद सरस्वती जी ने। ये दयानंद सरस्वती जिनका ओरिजिनल नेम क्या है? मूल शंकर, ठीक है। दयानंद सरस्वती जी का ओरिजिनल नेम क्या है? मूल शंकर। और इन्होंने एक जो है go back to Vedas, India for Indians, ये यूज किया था वर्ड। वेद भाष्य, वेद भाष्य भूमिका, सत्यार्थ प्रकाश, ये सारी बुक्स किसकी हैं जी? ये दयानंद सरस्वती जी की बुक्स हैं, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। वेद, एक वेद के अंदर हमारी जाति के ऊपर जो है डिवीजन कर रखी है, जाति के ऊपर आप कास्ट सिस्टम भी वर्ड कह सकते हो कि भाई उसने बोल रखा है ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र वर्ड यूज किया हुआ है, तो वो किसमें है, वो वर्ड कहाँ पे है? वो ऋग्वेद के अंदर है। ऋग्वेद के कौन से चैप्टर में? दसवें चैप्टर के अंदर है, टेंथ मंडल में है, और उसका नाम क्या है? पुरुषुक्ता मंडल, पुरुषुक्ता मंडल, ठीक है, पुरुषुक्ता मंडल में लिखा हुआ है। समझ आ गया जी, बहुत बढ़िया, ठीक है। बिल्कुल ऐसे ही पढ़ना है और किसी की बातों में तो खास करके आना नहीं है आपको। जो भी यहाँ पे आपको डिस्टर्ब कर रहे हैं ना, तो उनको देखो मत, बस उनको देखो मत, मैं आपको ये कहूँगा। आप अपने ऊपर ध्यान रखो, आप अपने ऊपर ध्यान रखो, ठीक है, आप पढ़ने के ऊपर ध्यान रखो। आंसर इसमें क्या बन गया आपका? ए ऑप्शन बन गया। नेक्स्ट लगाइए। हाँ जी, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कुछ क्वेश्चन मैं आपसे पूछूंगा भी, आपको कमेंट सेक्शन में देना है आंसर उसका। अगर नहीं देंगे तो आपको लिख लेना है और मुझे इंस्टाग्राम वगैरह के ऊपर मैसेज कर सकते हो, ठीक है। तो क्वेश्चन पहले तो देखिए जी क्या कहता है, चार मीनार जो है ये किसके द्वारा बनाया गया है? चार मीनार इस किसके द्वारा बनाया गया है? पांचवा क्वेश्चन देखिए जी, चार मीनार जो बनाया गया है वो बनाया गया है कुली कुतुब शाही डायनेस्टी, और उसमें जो जो I mean to से पर्सन थे, किंग थे, मोहम्मद कुली कुतुब शाह। और ये कहाँ पे है भाई बताओ, ये कहाँ पे है? ये है <clears throat> हैदराबाद तेलंगाना के अंदर। समझ आया, हैदराबाद तेलंगाना के अंदर है। तो पांचवें क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा, Mohammad Quli Qutub Shah is the correct one. Clear हो गया जी आप लोगों को? बिल्कुल क्लियर हो गया। बाकी जो बंदे हैं ये नाम लिखे गए हैं, उनके भी नाम देख लेते हैं। जैसे अच्छा एक चीज़ बताओ, हम्म एक आप आंसर लिख के बताना मुझे, कमेंट सेक्शन में लिख के बताना। गोलकुंडा फोर्ट है बीजापुर में, ये किसने बनाया था? ये क्वेश्चन है मेरा, ठीक है, ये होमवर्क है आपके लिए, ये होमवर्क है आपके लिए, ठीक है, घर पे करना इसको। बाकी जो पर्सन है यहाँ पे, जैसे हुमायूं है, हुमायूं के ऊपर आपको एक चीज याद रखनी है कि हुमायूं टॉम पूछा जाता है पेपर में बहुत बार। हुमायूं टॉम कहाँ पे है? दिल्ली में है। हुमायूं टॉम दिल्ली में है, हुमायूं टॉम दिल्ली में है। लेकिन बात यहाँ पे ये आती है कि हुमायूं का टॉम तो है दिल्ली में, इसको इसके आर्किटेक्ट कौन है? मलिक मिर्जा घियास। और इसका जो टॉम है वो बनवाया किसने था? इनकी विडो, इनकी वाइफ ने, हाजी बेगम ने। और प्लस ये जो हुमायूं टॉम है दिल्ली वाला, इसको हम ये भी कह सकते हैं कि बिल्कुल ताजमहल जैसा दिखता है, प्रोटोटाइप ऑफ ताजमहल इसको कहते हैं, प्रोटोटाइप ऑफ ताजमहल। समझ आ गया। फिर आ जाओ आप अशोक के ऊपर। अशोक के ऊपर अगर याद करो आप, मैंने आपको बताया था अशोक में आपको एक चीज याद करनी है, रुमनदेई पिल्लर। रुमनदेई पिल्लर जो है आपका, रुमनदेई पिल्लर कहाँ पे है? नेपाल में, लुम्बिनी में। और ये वो प्लेस है जहां पे अशोक का, जो गौतम बुद्ध जी का बर्थ हुआ था, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। बाकी आपका नाम ये बड़ा मतलब इंपॉर्टेंट नहीं है, कुछ भी है, नरसिम्हा, I don't know किसके बारे में बात कर रहा है। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। Next, father of Indian National Congress, बताइए जी, father of Indian National Congress, INC के जनक कौन है? पहली बात तो आईएनसी बना कब था? आईएनसी बना था आपका that is in the 1885। सबसे बड़ा हाथ किसका था? एओ ह्यूम का था, तो इसीलिए इनको कहते हैं the father of INC. B option बनेगा, ठीक है। पर यहाँ पे जो ऑप्शन है उनके ऊपर डिस्कशन भी चाहिए हमें। तो यहाँ पे जब आईएनसी बना था तो आपके लॉर्ड कौन थे, मतलब गवर्नर जनरल वाइसराय कौन थे? लॉर्ड डफरिन। क्लियर हो गया, लॉर्ड डफरिन थे। अब बात यहाँ पे ये आती है कि यहाँ पे जो वर्ड है आपका लॉर्ड डफरिन हो गया। पहला सेशन 1885 में ही हुआ था। W C Banerjee, W C Banerjee जो है बॉम्बे सेशन के अंदर प्रेसिडेंट थे। गोकुल दास तेजपाल कॉलेज में ये मीटिंग हुई थी। फिर दूसरा वर्ड लिखा हुआ है महात्मा गांधी। यहाँ पे महात्मा गांधी कौन है जी? महात्मा गांधी हैं 1924 के बेलगांव सेशन जो कर्नाटक में हुआ था, वहां पे ये प्रेसिडेंट थे। क्लियर। फिर लिखा हुआ है लोकमान्य तिलक। लोकमान्य तिलक कौन है? लोकमान्य तिलक हैं जी बाल गंगाधर तिलक, जो 1916 में इन्होंने स्टार्ट की थी, होम रूल लीग स्टार्ट किया था। इन्होंने बोला था Swaraj is my birth right. इनको बोला जाता है फादर ऑफ इंडियन अनरेस्ट, मतलब भारत में असंतोष के जनक। किसने बोला था? वैलेंटाइन शिरोल ने बोला था।
समझ आ गया। और प्लस यहाँ पे लिखा हुआ है सुरेंद्रनाथ बनर्जी, एस एन बनर्जी भी लिखा गया है। सुरेंद्रनाथ बनर्जी कौन है? ये हमारी आईएनसी से पहले एक एसोसिएशन बनी थी, that is called Indian association, तो उसके प्रेसिडेंट हैं ये इंडियन एसोसिएशन के। क्लियर, ये आपको याद रखना है। तो आंसर इसमें क्या बन गया जी आपका? बी ऑप्शन बन गया right answer. Yes, B option बन गया राइट आंसर। नेक्स्ट जी, who said Simon Commission report should be thrown on a heap of rubbish? बताइए जी, ये किसने बोला था? मतलब कूड़े के ढेर के ऊपर फेंक देनी चाहिए, ये किसने बोला था? बताइए ये किसने बोला था? ये बोला था शिवस्वामी अय्यर ने बोला था। सातवें क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा। शिवस्वामी अय्यर ने इनको वर्ड यूज किया था ये वाला। ठीक है जी, बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। साइमन कमीशन बना कब था? 1927 में, लेकिन इंडिया में कब आया था? 1928 में। लेकिन बात यह है कि ये साइमन कमीशन बनाया क्यों और इंडिया में क्यों आया? साइमन कमीशन इसलिए बनाया था, अगर आपको याद होगा 1919 का एक एक्ट आया था मॉन्टेस्क्यू चैम्सफोर्ड रिफॉर्म, क्लियर, जिसमें क्या बोला गया था, आपको डीआरकी दी गई, डीआरकी मतलब द्वैशासन, जो 10 सालों के लिए आपके लिए एप्लीकेबल था, 10 इयर्स के लिए, क्लियर। और उसके बाद एक रिपोर्ट बनेगी, वो रिपोर्ट थी आपकी साइमन कमीशन की, 1928 वाली रिपोर्ट थी, जिसके ऊपर जो 1928 की एक रिपोर्ट थी, जिसके ऊपर जो है ये बात करता है, मतलब कि आगे रिपोर्ट कैसे बनेगी, ठीक है। मतलब 28 में इसलिए भारत में आया था, इसके ऊपर रिपोर्ट बनाने के लिए आया था, और इसका बहिष्कार इसीलिए किया गया था, सारे के सारे इसमें व्हाइट मेंबर थे, no Indian member were there, no Indian were there, ठीक है। और इसी के चलते चलते किसकी डेथ हुई थी? लाला लाजपत राय की डेथ हुई थी, ये आपको सबको पता है। तो इसमें आंसर क्या बन जाएगा आपका? बी ऑप्शन बन गया, हाँ बी ऑप्शन बन गया जी, ठीक है। फिर है यहाँ पे महात्मा गांधी। महात्मा गांधी जी का वर्ड हमने कहाँ पे याद किया था? महात्मा गांधी जी का एक डायलॉग कह सकते हो, एक वर्ड यूज कह सकते हो। क्रिप्स मिशन के लिए उन्होंने एक वर्ड यूज किया था, क्रिप्स मिशन के लिए, याद है आपको? क्रिप्स मिशन के लिए उन्होंने क्या बोला था? Post dated cheque, post dated cheque, ये कब आया था? 42 में। फिर लिखा हुआ है मोहम्मद अली जिन्ना। मोहम्मद अली जिन्ना के लिए हम एक वर्ड यूज करते हैं। मोहम्मद अली जिन्ना कौन है? Ambassador of Hindu Muslim unity. Okay, Mohammad Ali Jinnah जो हैं ये कौन है? Ambassador of Hindu Muslim unity, ठीक है। ये किसने बोला था मोहम्मद अली जिन्ना के लिए? मोहम्मद अली जिन्ना के लिए किसने बोला था ये? ये बोला था सरोजिनी नायडू जी ने, जिनको हम क्या कहते हैं? Bharat Kokila, the nightingale of India word use करते हैं इनके लिए, ठीक है। फिर लिखा हुआ है जवाहरलाल नेहरू, पूर्ण स्वराज की वर्ड यूज किया गया था 1929 में, ठीक है। अच्छा, एक चीज मैं आपको और बता दूं, <clears throat> देखिए आप क्लास के बिल्कुल मिड में चल रहे हैं हम, लेकिन मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, दो चीज़ें आपको याद रखनी है, ठीक है। दो चीज़ें आपको याद रखनी है। क्या, अगर मेरे क्वेश्चन हम डिस्कस कर रहे हैं, हम लाइव सेशन में पढ़ रहे हैं, मेरे क्वेश्चन के रिगार्डिंग आपको लगता है कि सर शायद आप यहाँ पे गलत बोल गए, ठीक है, कई बार होता है, बोला भी जाता है, मैं इसको एक्सेप्ट कर रहा हूँ, कई बार हो जाता है कि हाँ हम गलत चलते चलते कुछ गलत बोल जाते हैं, तो प्लीज़ वो मेरे से कंफर्म करो, वो पहले तो मेरे से कंफर्म करो, मेरे को भेजो, और मैं सभी जो, जो बच्चा मेरे को मैसेज भेजता ना, वो मैं टेलीग्राम चैनल के ऊपर बता देता हूँ कि यार ये इस चीज़ को करेक्ट कर लेना, ठीक है। पहली बात तो अगर कुछ ऐसा होता है, ठीक है, पहली बात तो ये। और दूसरी बात ये है कि जो मेरा मेरी चाहे मेरी फ्री क्लासेस देख रहा है, चाहे वो मेरी पेड क्लासेस देख रहा है, ठीक है, तो भाई जो पेड वाले हैं वो सिर्फ पेड वाला देखते जाएं, देखते जाएं, देखते जाएं, आपके लिए बहुत मोर देन सफिशिएंट है। काफ़ी बच्चे क्या कर रहे हैं, आप में से भी कर रहे होंगे, आप भी देख रहे होंगे, तो किसमें क्या कर रहे हैं कि जो बच्चा मेरी क्लास लेके चला जाता है ना, वो सबको समझ आता है यहाँ पे, वो बच्चा किसी और दूसरे चैनल पे या किसी और जगह के ऊपर कहीं बुक्स पे ये वो सब चीज़ें देखता है, ठीक है। तो भाई पहले तो बात ये है कि आप ऑथेंटिक बुक्स पढ़ो, ऑथेंटिक चीज़ों को ऊपर सर्च किया करो। लेकिन बात यह है कि अगर कोई चैनल वाला गलत बोल रहा है या कुछ भी बोल रहा है, वो मेरी गलती थोड़ा है यार। आप मेरे को कहने लग जाते हो कि सर ये आपने ये गलत बोल दिया था, वो गलत बोल दिया था। आजकल इतने मैसेज आ रहे हैं ना मुझे ऐसे, क्योंकि मैं तो अपना हंड्रेड परसेंट देता हूँ। अगर आपको कुछ भी डाउट होता है तो मेरे से सीधा पूछो कि सर इसका मतलब क्या है। आप ऐसा मत किया करो कि दूसरे चैनल वाले का क्वेश्चन लेके आके मुझे दे देते हो कि सर ये बताओ इसका आंसर क्या है, ये बताओ उसने तो ये आंसर बताया है, ये क्या मतलब है भाई। तुम अगर मेरे से पढ़ रहे हो तो मेरे तरफ ही ध्यान दो ना। और जब भी आपने सक्सेसफुल होना है ना, चाहे आप कोई भी हो, अगर आपने सक्सेसफुल होना है, या तो मुझे फॉलो कर लो या उसको फॉलो कर लो, एक ही बंदे, एक ही बंदे को फॉलो करो, तभी आपकी ज़िंदगी में सक्सेसफुल हो पाओगे। अगर आप चलते जाओगे ना, मेरे भी, इसका भी, उसका भी, ये भी, ये भी, वो भी इकट्ठा कर लूँ मैं, पता नहीं क्या कर लूँगा मैं, कुछ नहीं होने वाला तुम्हारा, ठीक है। एक बंदे को फॉलो करो, चाहे उसको कर लो चाहे मेरे को कर लो, वो कौन है वो आपको पता है कि कौन है बंदा, कि हाँ जिसको मैंने फॉलो करना है। बस एक चीज़ ध्यान रखो, ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखना। <clears throat> ये मैं इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि आजकल ऐसे मैसेज आते हैं, आ, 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 ये मैसेज आते हैं, ये मतलब बहुत बच्चे मेरे से कर, कर, करते हैं कि सर उसने ये आंसर दिया, उसने वो दिया। मैं इवन देखता भी नहीं फिर वो मैसेज कि यार तुम्हें क्या, तुम्हें क्लास में बता रखा है कि तुम एक बंदे को फॉलो करो, चाहे किसी को भी फॉलो करो, ठीक है, वो ज़रूरी नहीं मेरे को फॉलो करो, किसी को भी फॉलो करो, एक बंदे को फॉलो करो बस, अगर सक्सेसफुल होना है। चलिए जी अगला लगाइए। बिल्कुल यार भटक भटक रहे हो तुम लोग, भटकते हो तभी कुछ नहीं बनता, फिर तभी रोते हो पेपर में, फिर सिलेक्शन के टाइम पे। क्वेश्चन है जी, देखिए जी, <clears throat> ultrasonic waves was detected by, ultrasonic ultrasonic waves can be detected by, ठीक है। तो पहले तो आंसर बताओ जी, आंसर बताओ इसका, ultrasonic waves can be detected by. पहली तो बात तो ये है, अल्ट्रासोनिक वेव्स की जो फ्रीक्वेंसी होती है वो कितनी होती है, वो ग्रेटर देन ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज होती है, Greater than 20,000 hertz. समझ आ गया। अब एक चीज, एक चीज देखो, अल्ट्रासोनिक वेव्स यूज कहाँ पे होती हैं? एक पहले तो एक ऐसा क्रिएचर, एक ऐसा स्पीशीज जो प्रोड्यूस भी करता है, डिटेक्ट भी कर लेता है, वो कौन सा है? वो है बैट, चमगादड़। चमगादड़ जो है अल्ट्रासोनिक वेव छोड़ता भी है और कैप्चर भी कर लेता है। कैसे? जब वो छोड़ता है ना तो टकराता है ऑब्जेक्ट के साथ, तो वापस आ जाता है, तो उसको पता लग जाता है कि मेरा शिकार कहाँ पे है, ठीक है, तो वो डिटेक्ट भी कर लेता है कि उधर से आ रही है वेव्स, तो फटाफट पहुंच जाता है खाने के लिए। क्लियर हो गया, चमगादड़ जिसे आप कहते हो। एक आपकी अल्ट्रासोनिक वेव यूज होती है सोनार मेथड में। What is sonar method? Sound navigation and range. Sound navigation and range का मतलब क्या है कि हाँ साउंड आई, नीचे टकराई और वापस जो है आपके ऊपर आके पहुंच जाती है और आपको डिटेक्ट हो जाता है, ठीक है। अब मैं आपको चीज़ बताता हूँ, ये जो चीज़ें हैं ना, जो हमारा डिजिटल बोर्ड है उसमें ऐसी चीज़ें दिखाऊंगा आपको पागल हो जाओगे सर, मज़ा आ गया ये तो, ठीक है। ऐसी ऐसी चीज़ें दिखाने वाला हूँ कि आपको पता लगेगा कि सोनार है क्या। मैंने तो बता दिया कि हाँ ये ऐसे टकराई और ऊपर आ गई, ये सोनार है क्या वो डिजिटल बोर्ड में दिखाएंगे आपको कि, कि कैसे दिख, दिखती है सोनार, ठीक है। तो ये ध्यान रखना। अब बात यहाँ पे ये है कि डिटेक्ट पूछ रहा है यहाँ पे, तो ये आपको सिर्फ याद करना है भाई, ये आपको याद करना पड़ेगा। आठवें का सी ऑप्शन बनेगा, that is called it's Kund tube, Kund tube होती है ये, सी ऑप्शन बनेगा। हम्म सी ऑप्शन बनेगा जी, बिल्कुल सी ऑप्शन बनेगा। चलिए जी अगला लगाइए सर। अगला क्वेश्चन है, कौन सा एसिड जो है आपका आयरन और रस्ट स्टेन जो होते हैं कपड़ों के ऊपर, ठीक है, तो वो जो है मतलब उतारने में उनको हेल्प करता है। बताइए जी, रस्ट स्पॉट के ऊपर कप जंग लग जाती है तो वो निकालने में हेल्प कौन करता है? नाइन्थ क्वेश्चन देखो क्या कहता है, नाइन्थ क्वेश्चन देखो क्या कहता है, ये है आपका oxalic acid. Yes, C option बनेगा, oxalic acid is the correct one. Oxalic acid होता है जो आपका रस्ट स्पॉट जंग के निशान मिटाने में आपको हेल्प करता है। बाकी यहाँ पे जो लिखा हुआ है सिट्रिक एसिड, सिट्रिक एसिड जो होता है भाई खट्टी चीजों में होता है, जैसे कि लेमन हो गया, ऑरेंजेस हो गया, ठीक है, मतलब नींबू और संतरे वगैरह, उसमें सिट्रिक एसिड देखने को मिलता है। फिर लिखा हुआ है hydrochloric acid, H C L. H C L आपको दो जगह के ऊपर याद करना है, कहाँ पे? एक तो हमें पता है कि एच सी एल जो है हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम में काम करता है, पाचन तंत्र में, ठीक है, और ये कहाँ पे होता है? स्टमक में, अमाशय में, ठीक है। एच सी एल को हम बाथरूम क्लीनर भी यूज कर लेते हैं, बाथरूम क्लीनर। और एच सी एल का कॉम्बिनेशन एक जुड़ता है H C L plus H N O three, जिसे आप कहते हो एक्वा रेगिया।
अमलराज। इसमें क्या होता है, थ्री पार्ट्स एच सी एल के, एच एन ओ थ्री का वन पार्ट, ठीक है, ये यूज किया जाता है। क्लियर हो गया। फिर लिखा हुआ है acetic acid C H three C O H, इसे हम और क्या कहते हैं, इथेनोइक एसिड, <clears throat> ठीक है। और ये किसमें होता है, विनेगर में, सिरका में। कितने परसेंट होता है एक्चुअल में, टेन परसेंट होता है, जो ओरिजिनल टेन परसेंट होता है, बाकी तो मिक्सचर सा होता है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, सी ऑप्शन बनेगा, सी ऑप्शन ऑक्सैलिक एसिड। सबसे आ, मतलब king of chemicals, king of acid किसे कहते हैं हम, H two S O four को, मतलब सल्फ्यूरिक एसिड को। चलिए जी अगला लगाइए सर। <coughs> क्वेश्चन है मलेरियल पैरासाइट की सबसे, मलेरियल पैरासाइट की सबसे जो है इन्फेक्टिव स्टेज बतानी है वो कौन सी होती है, इन्फेक्टिव स्टेज बतानी है वो कौन सी होती है। देखिए दो चीजें होती हैं, एक तो होता है स्पोरोजाइट्स, एक होती है gameto, gameto that is sporozoite and gametophyte, ठीक है। स्पोरोजाइट का मतलब क्या होता है, जो मेल मच्छर है और फीमेल मच्छर है, ये क्या करते हैं, स्पोर्स प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। जब ये स्पोर्स प्रोड्यूस करते हैं ये तभी तो हमारे लिए इन्फेक्शन होती है, तभी तो जहां पे लगेंगे जाके तभी तो इन्फेक्शन होगी। अगर ये दोनों मिल जाएं तो वो क्या बनाता है, गैमेटोफाइट, और गैमेटोफाइट बनता है बॉडी में, हमारी बॉडी में। लेकिन इन्फेक्शन वाली कौन सी स्टेज होगी फिर तो स्पोरोजाइट होगी ना। स्पोर्स जैसे सपोज करो कि मैंने छींक मारी, छींक में जो ड्रॉपलेट्स बाहर निकले वही तो इन्फेक्शन है, वही तो इन्फेक्शन है आपकी, ठीक है। तो स्पोर्स ही तो मेन इन्फेक्शन हो गए। तो स्पोरोजाइट जो होता है ये मेन इन्फेक्शन होता है किसमें, मलेरिया में। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, डी ऑप्शन बनेगा, बिल्कुल जी डी ऑप्शन बनेगा right answer, that is sporozoite is the right one. Clear. अब एक चीज देखो, मलेरिया के अंदर एक, एक चीज आपको याद रखनी है कि मलेरिया के अंदर जो है मादा मच्छर होता है फीमेल एनोफिलीज, जो बीमारी को फैलाता है। और आपको एक चीज और याद रखनी है, मलेरिया के अंदर दो चीजों के ऊपर इफेक्ट पड़ता है, रेड ब्लड सेल्स आरबीसी और लीवर के ऊपर। आरबीसी और लीवर के ऊपर सबसे ज्यादा इफेक्ट पड़ता है किसका, मलेरिया का, अब मलेरिया के पैरासाइट का। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, डी ऑप्शन बनेगा, sporozoite is the correct answer. Next ये क्वेश्चन देखो जी, ये जो आपका साइंटिफिक नेम वगैरह है, ये देखो ये टेढ़े मेढ़े भी आ जाते होते हैं, लेकिन मैंने आपको उस दिन पूरे सारे के सारे साइंटिफिक नेम बताए थे आपको याद करने के लिए, ठीक है। तो इसमें देखो जी कौन सा नाम है, तो उसमें पूछ रहा है कैनिस फेमिनिस जो है ये फेमिलियरिस, इसका क्या नाम है, किसका नाम है ये? तो भाई ये नाम है डॉग का। किसका नाम है ये? डॉग का।
डॉग का नाम है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा। लिख देता हूं आपको ताकि पेपर में अगर आ गया तो आपको पढ़, पढ़ लेना है। फिर लिखा हुआ कैट, बिल्ली, बिल्ली का क्या है बताओ? हाँ, फेलिस कैटस। फिर लिखा हुआ है इन्होंने फॉक्स का, वुल्फ्स, वुल्फ्स लोमड़ी। फिर लिखा हुआ इन्होंने वॉल्फ, कैनिस लुपोस। ये आपको याद रखना है, ये नाम याद कर लेना। वैसे बहुत टेढ़े से नाम है, पेपर में बहुत कम चांसेस होते हैं ऐसे आने के लिए, लेकिन अगर आ गया तो हमें तो तैयार रहना है ना। तो ये भाई किसका है? ये है कैट का, ये है फॉक्स का, ये है वॉल्फ का। ठीक है, कुछ याद कर लो और भी। मैंगीफेरा इंडिका मैंगो का, और पाइसम सैटिवम पी का, मटर का, ट्रिटिकम एस्टिवम ये है किसका? वीट का, गेहूं का, और ओराइजा सैटिवम राइस का। ठीक है, और मैंने आपको याद करवाए थे पीकॉक, पैवो क्रिस्टेटस, जो नेशनल हैं वो याद करवा रहा हूं मेनली आपको। डॉल्फिन, प्लेटानिस्टा गंजेटिका, निस्टा गंजेटिका। ठीक है, और कौन सा रह गया? टाइगर, पैंथेरा टिग्रिस, लोटस कमल, नीलम्बो न्यूसीफेरा। ठीक है, ये मेन मेन याद कर लो, बाकी कुछ भी आ सकता है पेपर में। तो आंसर इसमें क्या बन गया आपका? बी ऑप्शन बन गया भाई, डॉग, डॉग का नाम था ये। चलिए जी अगला लगाइए। टाइड्स कैसे प्रोड्यूस होती हैं, ये मार्क कर दो। टाइड्स कैसे प्रोड्यूस होती हैं सी के अंदर, कब होती हैं, ये मैंने आपको बताया था, ये आपको मैंने बताया था full moon and half moon में होती हैं, फुल मून और हाफ मून में देखने को मिलती हैं। अब ये फुल मून और हाफ मून है क्या, मैंने आपको क्लियर शब्दों में टाइड का सिस्टम बताया था कि जो खिंचाव होता है, ग्रेविटेशनल पुल होता है, वो सबसे ज़्यादा किसका होता है? मून का। मून भी खींचता है अर्थ को, धरती और सन भी खींचता है अर्थ को, लेकिन सबसे ज़्यादा खींचता कौन है? वो कौन खींचता है? सन, मून खींच लेता है। ठीक है, क्योंकि उसका ग्रेविटेशनल पुल बहुत ज़्यादा होता है। तो इसमें क्या बनता है, जब सन, ये क्या दिया है, सन, मार कर दो यार दूसरा, एक सेकंड रुकिए, ये बेकार है, एक सेकेंड रुकिए बस। हाँ बहुत बढ़िया, स्प्रिंग टाइड, नीप टाइड, ये वो सब चीजें हैं, बिल्कुल बिल्कुल। ये झंझट खत्म कर देंगे जैसे ही हमारा वो लग गया। देखिए जी, ये है सन, मून और अर्थ, ठीक है। अब इसमें क्या होगा, ये मून भी खींच लेगा, सन भी खींच लेगा। मतलब क्या है कि मून भी इसको खींच खींच रहा है और सन भी इसको खींच रहा है, तो इसका मतलब हम बहुत जोर से खींच रहे हैं अर्थ को, तो अर्थ के अंदर जो पानी होगा ना वो ऊपर उछलेगा। तो इस टाइम इस टाइम पे कौन सी वेव्स आएंगी, स्प्रिंग टाइड आएंगी, और ये हाईएस्ट टाइड आएंगी, हाई हाई टाइड, ठीक है। या फिर सिचुएशन ऐसे हो, सन हो गया, अर्थ हो गया, मून हो गया, तो इस कंडीशन में भी क्या होगा, एक दूसरे को खींचेंगे तो पानी ऊपर उठेगा, तो इसमें भी हाई टाइड आएंगी, जिसे आप क्या कहते हैं, स्प्रिंग टाइड कहते हैं। लेकिन कंडीशन ये होती है कि जब सन यहाँ पे हो, अर्थ यहाँ पे हो और मून यहाँ पे हो या फिर यहाँ पे हो, तो इस कंडीशन में क्या होगा, मून ऊपर को खींचेगा, अर्थ इधर को खींचेगा, तो इसमें जो वेव्स बनती है वो बनती है नीप टाइड्स, जिसे हम क्या कहते हैं, लो टाइड्स कहते हैं। क्लियर। ये है आपका न्यू मून वाला प्रोसीजर, न्यू मून, और ये है फुल मून और ये है हाफ मून, ठीक है। तो इस कंडीशन में क्या होता है भाई, आपका जो टाइड्स होती हैं वो ऊपर नीचे चलती हैं, ठीक है। क्लियर हो गया। ये चैप्टर वाइज वाले जितने बोल रहे हैं वो पेड कोर्सेज में चलते हैं भाई, चैप्टर वाइज वगैरह, ठीक है, ये ध्यान रखना। तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी, आपका बी ऑप्शन बनेगा। यस, बी ऑप्शन बनेगा correct answer, full moon and half moon, B option. चलिए जी अगला लगाइए। चैप्टर वाइज तो हमारा उसमें ही होगा भाई, इतना वहाँ यहाँ पे कर नहीं सकते ना, इसीलिए नहीं कर सकते। बेवकूफ़ बनाने के लिए तो यहाँ पे मैं जितना मर्जी बना दूँ आपको, बेवकूफ़ थोड़ा बनाना है। आपको बता दिया, पहले दिन से बता रखा है कि यहाँ पे चीज़ें लिमिटेड होती हैं, लेकिन पेड कोर्स के अंदर पूरी चीज़ें आपकी चलती हैं, प्रॉपर चैप्टर वाइज सब चीज़ें चलती हैं। वहाँ पे मुझे रिस्ट्रिक्शन नहीं होती, यहाँ पे बहुत सारी रिस्ट्रिक्शन होती हैं। क्लास का टाइम बाउंड होता है कि एक घंटा क्लास लेनी है, दो घंटे क्लास लेनी है, तीन घंटे क्लास लेनी है, सब चीज़ें पूछनी पड़ती हैं क्योंकि दिन में यार इतनी क्लासेज आती हैं। पेड कोर्स में तो अनलिमिटेड चीज़ें देता हूँ मैं, उसमें तो मैं रुकता भी नहीं हूँ, उसमें किसी की नहीं सुनी जाती। हाँ जी, अगला क्वेश्चन है, हम्म in which part of Africa Sahara desert is located? Sahara desert जो है वो कहाँ पे दिखता है, बताइए जी। अब देखिए जी, अफ्रीका के अंदर, अफ्रीका के अंदर दो आपके डेजर्ट हैं, एक तो सहारा डेजर्ट है, एक कालाहारी डेजर्ट है। क्लियर हो गया? बिल्कुल।
हाँ ठीक है। तो क्या होता है कि जो अफ्रीका है, सपोज करो मैं इसको अफ्रीका मान के चल रहा हूं, अफ्रीका का नॉर्थ साइड, अफ्रीका का साउथ साइड। नदर्न साइड के अंदर जो है आपका क्या है, सहारा। साउथ साइड के ऊपर दक्षिण की तरफ, अफ्रीका के दक्षिण में कौन सा है, कालाहारी। समझ आया? दोनों कहां पे, अफ्रीका के अंदर हैं। अब बात यहां पे यह है कि जो सहारा डेजर्ट है ये वर्ल्ड का सबसे आ, कह सकते हो कि गर्म वाला हॉट डेजर्ट है। अगर आपसे पूछा कि वर्ल्ड का सबसे ठंडा डेजर्ट बताओ कौन सा है, कोल्ड डेजर्ट बताओ कौन सा है, वो है कहां पे, अंटार्कटिक। एक और याद कर लो, सहारा के ऊपर आपकी एक विंड्स चलती हैं, वो विंड्स हवा जो होती है हरमटन विंड्स कहते हैं उनको, जिनका दूसरा नाम क्या है, डॉक्टर विंड्स। ये जब चलती हैं तो यहाँ पे जितनी भी बीमारियां होती हैं ना अफ्रीका के नॉर्थ साइड के ऊपर, उनको सबको ख़त्म कर देती है, उनको सबको ख़त्म कर देती है, इसलिए उनको डॉक्टर विंड्स कहते हैं। यहाँ की सारी बीमारियों को वो ख़त्म कर देते हैं। क्लियर हो गया? तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका, नॉर्दर्न साइड, सी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। चलिए जी अगला लगाइए। इंडिया और पाकिस्तान के बीच में एक आपका बॉर्डर है, इंडिया और पाकिस्तान के बीच में आपका एक बॉर्डर है, तो उस बॉर्डर का क्या नाम है जहां पे डिस्प्यूट भी एस्चुरी वगैरह बनते हैं, तो बताइए जी। ये बिल्कुल ऑयल और गैसेस के भी रिजर्व है, ये कौन से हैं ये, फोर्टीन्थ का बी ऑप्शन बनेगा, Sir Creek. Sir Creek is the correct one, Sir Creek is the correct one. रुक जाओ, सर क्रीक ये है गुजरात में, और इंडिया और पाकिस्तान के बीच में एक और बाउंड्री है जिसे हम क्या कहते हैं, मैकमोहन लाइन। जाओ। और एक है इंडिया और चाइना, इंडिया और चाइना के बीच में एक लाइन, सॉरी इंडिया इंडिया और चाइना के बीच में है मैकमोहन लाइन, इंडिया और पाकिस्तान के बीच में है रेड क्लिफ लाइन। ठीक है, और दैट्स इट, इतना ही है। तो आंसर इसमें क्या बन गया आपका, फोर्टीन्थ का बी ऑप्शन बन गया, बी ऑप्शन बन गया, Sir Creek is the correct answer, Gujarat के अंदर है ये। चलिए जी अगला लगाइए, ये करेक्ट कर लेना, इंडिया चाइना में मैकमोहन है, इंडिया पाकिस्तान में रेड क्लिफ है। The governor general of India was given the viceroy for, क्या है ये question, the governor general of India was given the title, अच्छा टाइटल मिला है वाइसराय का उसको, वो कौन से एक्ट में मिला था, कौन से ईयर में बना था, क्या था वो? जब इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी के पास सारा रूल आ गया था, कंपनी से रूल हटा के जो है इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी का जो रूल हटा के, इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी का रूल हटा के किसके पास आ गया था, वो आ गया था क्वीन के पास, रानी के पास आ गया था। ठीक है, ब्रिटिश क्राउन के पास। ये कब आया था, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 में, ठीक है। तो क्वीन ने चीज दो तीन चीज़ें बोली थी, क्या कि हाँ सारा रूल हमारे पास है, सबको इक्वालिटी, सबको समानता दी जाएगी, किसी के साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा, किसी के साथ धर्म के काम में इंटरफेयर नहीं किया जाएगा, जो डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स है, हड़प नीति के सिद्धांत है, वो खत्म किए जाएंगे, ये वर्ड यूज़ किए थे। और क्वीन ने साथ साथ ये भी बोला था कि जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया है उसको एक एडिशनल टाइटल मिलेगा वाइसरॉय। जो वाइसरॉय होगा वो इंडियन मैटर्स को देखेगा, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया जो है ब्रिटिश प्रोविंसेस को देखेगा, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। तो अब यहाँ पे कौन था last governor general of India और पहला वाइसरॉय? वो था लॉर्ड कैनिंग। ये लॉर्ड कैनिंग जो था, ये जब अठारह सौ सत्तावन का रिवोल्ट हुआ था तो यही गवर्नर जनरल वाइसरॉय थे, गवर्नर जनरल, और इसी को ही वाइसरॉय की उपाधि मिली थी। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? फोर्थ ऑप्शन क्या बनेगा? करेक्ट आंसर बनेगा, फोर्थ ऑप्शन। चलिए जी आगे। <clears throat> ये क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन ना समझना समझने वाला है क्वेश्चन, ये क्वेश्चन समझने वाला है, इसलिए समझने वाला है क्योंकि आप इस चीज़ को समझोगे नहीं, इसलिए समझने वाला है, ठीक है। एक चीज़ देखो, a camera in the hands of a professional photographer is a good, क्या है ये, किस टाइप की गुड है ये? अब एक चीज़ बताओ, आप हो स्टूडेंट, ठीक है, मैं हूं यहाँ पे टीचर, मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, पेपर किसने क्लियर करना है? आप लोगों ने, ठीक है। तो रिजल्ट क्या हो गया आपका? exam. समझ आ गया? ध्यान से समझो क्वेश्चन को। तो इसमें आप क्या कर रहे हो? मेहनत करना किसने? आपने। करोगा, करेगा कौन? आप ही तो करोगे, मैं थोड़ा करूंगा। सो मैं क्या हूं बीच में? मैं इंटरमीडिएटर हूं। मैं इंटरमीडिएटर क्यों? क्योंकि मैं आपको पढ़ा रहा हूं, भाई ऐसा पढ़ना है, वैसा पढ़ना है, बच्चे ऐसा पढ़ लो, वैसा पढ़ लो, ये कर लो, वो कर लो, ऐसे करके, ठीक है। लेकिन पढ़ना आपने है, मैं ज़बरदस्ती तो आपके साथ कर नहीं सकता, भाई ये पढ़ तू, पुराने जमाने तो गए, ठीक है, कि हाँ भाई जिसको दो लगा के भी पढ़ा देते थे, वो चीज़ें तो गई। लेकिन यहाँ पे क्या सीन है, जिसको अपना अच्छा बुरा नहीं पता वो देश का अच्छा बुरा क्या सोचेगा। तो आपको अपना अच्छा बुरा सोचना है कि भाई मेरा अच्छा बुरा क्या है, मुझे पढ़ना है। जब मुझे यहाँ पे मैसेज करने हैं कि हाँ ये करा दो, वो करा दो, ये करा दो, ये वो सब चीज़ें बकवासबाजी करनी है, वो आपके ऊपर है, ठीक है। तो यहाँ पे वही सीन है कि कैमरा है, एक फ़ोटो है और एक फ़ोटो खींचने वाला है। तो अब जो कैमरा है वो क्या है, फ़ोटो क्या होगी उसकी, प्रोडक्ट होगा, मतलब रिजल्ट होगा। बंदा क्या होगा, फोटो खींचने वाला, काम करने वाला। तो कैमरा बीच में क्या आ गया, इंटरमीडिएटर आ गया। समझ आ गया? तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, इंटरमीडिएटरी बनेगा। सोलह का बी ऑप्शन बनेगा। अब आपको समझ आ गया होगा, ठीक है, बिल्कुल। ये जो पूंजी, ये पता नहीं क्या मुफ्त, ये उपभोक्ता, सबके गलत हैं। बी ऑप्शन बनेगा इसका, इंटरमीडिएरी। नेक्स्ट, सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा जो शेयर है आपका नेशनल इनकम का, वो इनमें से कौन से सेक्टर से सबसे ज़्यादा आता है? सबसे ज़्यादा कौन से सेक्टर से देखने को मिलता है? प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी और एनी ऑफ द अबव। ये गलत है जी। सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा जो है सेवनटीन्थ का वो मिलता है टर्शरी सेक्टर से। और टर्शरी सेक्टर क्या है आपका भाई? सर्विस सेक्टर है, सेवा वाला सेक्टर है। सबसे ज़्यादा यहाँ से आता है और सबसे कम कहाँ से आता है? प्राइमरी सेक्टर है। सबसे जो कम है वो है प्राइमरी सेक्टर। क्लियर? सबसे ज़्यादा है सर्विस सेक्टर का। तो आंसर इसमें क्या बन गया आपका? सी ऑप्शन बन गया। क्लियर? और सर्विस सेक्टर क्या है आपका? टर्शरी वाला। और प्राइमरी सेक्टर में क्या आता है? एग्रीकल्चर वगैरह सब चीज़ें देखने को आपको मिलती हैं। सी ऑप्शन बन गया राइट आंसर। यस, नेक्स्ट। अच्छा एक चीज़ बताता हूँ आपको, कैमरे वाली exam बात से याद आ गई, कैमरे के बिना फोटो भी नहीं खींची जाएगी, समझ गए? तो कहना क्या चाहता हूँ तो आपको पता है मैं क्या कहना चाहता हूँ अब, ठीक है। कैमरे के बिना फोटो भी नहीं खींची जाएगी, तो इसके मतलब इसका मतलब ये है कि गुरु के बिना शिष्य का कुछ भी नहीं होने वाला। शिष्य जो है, शिष्य को गुरु की बातें माननी चाहिए। गुरु कोई भी मानो वो मैटर नहीं करता, वो आपके ऊपर मैटर करता है, आपको अच्छा क्या लगता है, जो आपको अच्छा लगता है उसे अपनाओ बस। चलिए जी, एटीन्थ क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है, अठारहवां क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है। क्वेश्चन है आईपीएस ऑफिसर, पहली आईपीएस ऑफिसर जो साउथ पोल एक्सपीडिशन जिसने करी थी वो कौन है? South pole expedition, what is the meaning of south pole expedition? दक्षिण ध्रुव में कौन गई थी पहली महिला? ये आईपीएस ऑफिसर हैं, ये तो फटाफट बता दो, ये सबको पता होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये बनेगा सी ऑप्शन बनेगा, ठीक है। तो सी ऑप्शन बनेगा, Aparna Kumar is the correct answer. C option बनेगा जी बिल्कुल, Aparna Kumar is the correct answer. Next लगाइए, कौन से गवर्नर जनरल ने बोला, बोला था कि जुडिशियल को अलग रखो और रेवेन्यू वाले डिपार्टमेंट को अलग रखो, जुडिशरी को अलग रखो और रेवेन्यू को अलग रखो। रेवेन्यू मतलब राजस्व, पैसा, टैक्स, जुडिशियल मतलब न्याय वाली चीजें, इनको अलग रखो। तो दोनों को अलग रखना है, तो दोनों को अलग रखने के लिए बात किसने करी थी इनमें से? तो वो करी थी लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। बी ऑप्शन बनेगा। ये लॉर्ड कॉर्नवालिस वही हैं जिन्होंने जमींदारी प्रथा स्टार्ट करी थी। जमींदारी प्रथा जो है 1798 में लॉर्ड कॉर्नवालिस ने स्टार्ट करी थी, ठीक है। लॉर्ड कॉर्नवालिस वही हैं जिनको सिविल सर्विसेज के जनक कहते हैं, सिविल सेवाओं के फादर।
क्लियर हो गया। और यहाँ पे जो दूसरे ऑप्शन है वो भी देख, देखते हैं। लॉर्ड वेलेस्ले, वेलेस्ले कौन है याद है आपको? इन्होंने क्या स्टार्ट किया था? दैट इज सब्सिडरी अलायंस, सहायक संधि सत्रह सौ अठानवे, जिसमें हैदराबाद पहली स्टेट थी जिसने कैप्चर किया था, मतलब उसमें आ, मिल गए थे। बेंटिक, याद है बेंटिक कौन है? गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया, पहला governor general of India. English education इन्होंने लगाई थी, इंट्रोड्यूस इन्होंने करी थी, लेकिन फादर ऑफ इंग्लिश एजुकेशन किसे बोलते हैं? मैकॉले को। वाई मैकॉले? क्योंकि इसने तो सारा काम किया था, इन्होंने रिकमेंडेशन दी थी, इसने लगाई थी। सती प्रथा इन्होंने खत्म करवाई थी अठारह सौ उनतीस में। फिर क्या आ गया जी? वॉरेन हास्टिंग। वॉरेन हास्टिंग कौन है? ये है हमारे पहले गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल, जिन्होंने ड्यूल सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट खत्म किया था, ड्यूल सिस्टम खत्म किया था। क्लियर हो गया जी। चलिए जी आंसर बन गया बी ऑप्शन। चलिए जी अगला लगाओ सर। गुजरात के अंदर, गुजरात के अंदर यही है ना, गुजरात के अंदर इनमें से कौन सा पोर्ट नहीं है? गुजरात के अंदर इनमें से कौन सा पोर्ट नहीं है? ये क्वेश्चन पता नहीं किसी बच्चे ने मुझे भेजा था ये वाला क्वेश्चन, और मुझे लगा कि आपको बताना चाहिए, तो इसलिए मैं इसमें बता देता हूँ इस क्लास में। तो क्वेश्चन है गुजरात में कौन सी बंदरगाह स्थित नहीं है? सिक्का, मुंद्रा, ओखा, दिघी। तो इसमें जो है एक पोर्ट नहीं है गुजरात में, that is Dighi. Dighi port कहाँ पे है? That is in the Mumbai. Dighi port जो है वो कहाँ पे है? मुंबई के अंदर है, ठीक है। बाकी सारे पोर्ट्स कहाँ पे हैं? गुजरात के अंदर हैं। सिक्का हो गया, मुंद्रा हो गया, ओखा हो गया, ये सारे के सारे कहाँ पे? गुजरात में है। तो इसका आंसर बनेगा आपका that is D option, Dighi port. Next, इनमें कौन सा ऐसा कौन सा ऐसा फंडामेंटल राइट है जो हमारे लोगों को नहीं मिला? फंडामेंटल राइट जो लोगों को नहीं मिला, देखिए आपको बता देता हूं, छह फंडामेंटल राइट है हमारे जो लोगों को मिलते हैं। पहला वाला है इक्वालिटी, समानता वाला, चौदह से अठारह। फिर है फ्रीडम वाला उन्नीस से बाईस। फिर उसके बाद आता है फ्रीडम के बाद राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, शोषण के विरुद्ध अधिकार, ये है तेईस चौबीस, तेईस चौबीस हो गया। फिर हो गया आपके रिलीजन के लिए राइट, रिलीजन वाला पच्चीस से अट्ठाईस। फिर कल्चर और एजुकेशन राइट उनतीस और तीस। फिर आ गया रेमेडीज वाला, उपचार वाला आर्टिकल बत्तीस, ये मिलते हैं। तो इसमें क्वेश्चन कह रहा है कि इनमें से कौन सा नहीं है। इनमें से हमारा जो फंडामेंटल राइट नहीं है वो वन वाला नहीं है। अब आप कहेंगे सर ये वन वाला है क्या? कई बार पेपर में वो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट दे देता है, कई बार पेपर में वो लीगल राइट दे देता है। अगर दोनों ऑप्शन होती हैं, पेपर में दोनों ऑप्शन होती हैं, सी कोई और ऑप्शन है, डी कोई और ऑप्शन है, तो उसमें आपको टिक करना है दैट इज कॉन्स्टिट्यूशनल राइट. क्यों? क्योंकि ये आर्टिकल तीन सौ ए में लिख दिया गया है। अब कौन सी अमेंडमेंट के अकॉर्डिंग? फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 1978 के अकॉर्डिंग। क्लियर हो गया। अगर वो दिया हो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट, लीगल राइट, और इसमें ऑप्शन दे दी हो, सी वाली दे दी हो ए एंड बी, तो आपको ए एंड बी के ऊपर टिक कर देना है। कंफ्यूजन नहीं लेनी, पेपर में गलती हो जाती है और गलतियों में मैं बता रहा हूं कि कहां पे सुधार करना है आपको, ठीक है। तो ये ध्यान रखना इन क्वेश्चंस का आंसर कैसे कैसे लगाना है आपको। तो इसमें आंसर बनेगा भाई राइट टू प्रॉपर्टी हमारा राइट नहीं है। सो वन ऑप्शन क्या बनेगा, करेक्ट आंसर बन जाएगा। One option is the correct answer. Clear हो गया। तो ये थे आज के हमारे लेक्चर के अंदर क्वेश्चन। सो जाने से पहले आपको बता दूं, आपको लेक्चर की पीडीएफ वगैरह सारी चीज़ें और कहां से लेक्चर की इन्फॉर्मेशन मिलती है, इस टेलीग्राम चैनल से, इस चैनल से जुड़ जाओ dr vipan goyal के नाम से। यहाँ पे सारा कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर की जाती है किसी भी चीज़ के रिगार्डिंग। और प्लस दूसरा जी, मेरे से पर्सनली कनेक्ट कर सकते हैं आप हमारे इंस्टाग्राम चैनल के ऊपर। इंस्टाग्राम चैनल तो नहीं है, मेरी आईडी है एक्चुअली, dr vipan goyal के नाम से यहाँ पे आप जुड़ सकते हैं। क्लियर हो गया। और प्लस मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं। ये है टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स, जैसे हमने डिस्कस किया है ऐसे ही हम डिस्कस करते हैं, लेकिन वहाँ पे चैप्टर वाइज चीज़ें चलती हैं, चैप्टर में क्वेश्चन वाइज चलती हैं और बहुत सारे क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं, दस हज़ार से भी प्लस डिस्कस हो जाएंगे वहाँ पे, ठीक है। और ये कोर्स जो है ईएमआई के ऊपर है, लेकिन मैं आपको कहूँगा कि ईएमआई के चक्करों में मत पड़ना, ठीक है। मैं आपको सही बताऊँ, ईएमआई के चक्करों में मत पड़ना। इसके अंदर जो है दो दिन के लिए एक डिस्काउंट चला हुआ है, उसका डिस्काउंट का कोड है गौरव टेन, ठीक है। लिख देना, आपको डिस्काउंट मिल जाएगा दस परसेंट इसके अंदर। ये दो दिन के लिए ही वैलिड है, अदरवाइज बाद में फुल प्राइस में मिलेगा। और दूसरा कोर्स है हमारा GS course, ये हमारा थियरी का कोर्स है GS course, ठीक है। और इसके अंदर आपको कूपन कोड यूज़ करना है वी आई पी फाइव हंड्रेड। किसी भी exam की तैयारी कर रहे हो आप, SSC, defence, state PCS, state exam, किसी भी चीज़ की exam की तैयारी कर रहे हो, वो दोनों कोर्सेज आपको बहुत हेल्प करेंगे। अब आप ये है कि आप परचेज कैसे कर सकते हैं, StudyIQ ऐप आपको डाउनलोड कर लेनी है। जैसे आपने StudyIQ ऐप डाउनलोड कर ली तो आपको स्क्रीन के ऊपर ऐसे नजर आ जाएगा होम और बेस्ट सेलिंग कोर्स। यहाँ पे बेस्ट सेलिंग कोर्स के साथ जो व्यू ऑल का बटन है उसको क्लिक कर देना। जैसे ही क्लिक करोगे ना तो आपको तीसरे चौथे नंबर के ऊपर दिख जाएगा GS course by Vipan Goyal, तो उसमें ये कोड यूज़ करना। और लास्ट में आपको दिख जाएगा टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स, जिसमें आपको ये वाला कोड यूज़ करना है और डिस्काउंट लेना है, ठीक है। ये दो दिन के लिए डिस्काउंट वैलिड है, तो ये देख लेना जिसने परचेज करना है। और नो डाउट इससे तैयारी आपकी एक नेक्स्ट लेवल अप जाएगी, हंड्रेड परसेंट जाएगी जीएस के मामले में। क्लियर। तो अब देखते हैं कि अगर आपने कुछ पूछना है तो बता दीजिए, पूछ सकते हो मेरे से। जितने भी क्लासेस हैं, जितनी भी हो चुकी हैं क्लासेस हैं, वो सारी की सारी यहाँ पे अवेलेबल हैं। अराउंड जो है मैंने 120 के आसपास क्लासेस यहाँ पे अपलोड कर दी हैं, 120 के आसपास। पेमेंट का मोड ऑनलाइन ही होगा, ऐप के अंदर ही क्लासेस चलेंगी, सारी पीडीएफ आपको मिलेंगी, ठीक है। और जो भी है वहाँ पे ही सब कुछ मिलेगा आपको। पीडीएफ बिल्कुल डाउनलोड करके रख सकते हो अपने पास आप। थैंक यू सो मच भाई, अगर आप बहुत प्यार करते हो, थैंक यू सो मच.
क्वेश्चन हम ऐसे ही डिस्कस करते हैं, चाहे हमारा फ्री कोर्स हो चाहे हमारा पेड कोर्स हो, क्वेश्चन हम नेक्स्ट लेवल ही डिस्कस करते हैं कि जहां पे चीज़ें आपके दिमाग खुल जाएं, वो नहीं करते हम एबीसी वाला डिस्कस नहीं करते। और अगर लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना भाई, और किसी का भला करना चाहते हो तो शेयर कर देना, ठीक है, आपके ऊपर है वो। डिजिटल बोर्ड सामने ही है मेरे, बस उसके फंक्शन सीखने हैं, ठीक है, कि, कि किस तरीके से चलता है, कि गड़बड़ ना हो कोई भी। हाँ, प्लस जो है एक चीज़ आपको बताता हूँ कि आज शाम वाली क्लास तो नहीं आएगी और कल सुबह नौ बजे वाली क्लास आएगी, ज़बरदस्त तरीके से वो क्लास हम डिस्कस करेंगे, हंड्रेड क्वेश्चन प्लस होंगे उसके अंदर। नहीं, पेड कोर्स के अंदर वीडियोस आपको सारी मिल जाती हैं एक साथ ही, और आप देख सकते हो कभी भी। देखते हैं यार, कोशिश तो यही करेंगे क्योंकि दो चार फंक्शन हैं जो मुझे सीखने हैं अभी, ठीक है, और दो चार मैं फंक्शन वो सीख लूँ, और लड़का आएगा जो डिजिटल बोर्ड लगाने आया है, बाकी बेसिक्स तो पता लग गए हैं, बट बेसिक्स में नहीं काम चलने वाला ना, तो बात तो ये है, कोई ना मिलेगी तो यार हम ही तो आएंगे आपके सामने डिजिटल बोर्ड पे, लेकिन एक्सपीरियंस अलग लेवल का होगा, अलग लेवल का होगा हंड्रेड परसेंट, ठीक है। चलिए जी, सो गाइज मैं अभी चलता हूँ, अगर आपने मेरे से कुछ भी पूछना हुआ, ठीक है, तो इंस्टाग्राम के ऊपर मैसेज कर देना। So good luck guys, take care, bye bye, जय हिंद। शाम को नहीं मिलेंगे, कल मिलेंगे नौ बजे। Good luck, bye bye.